हेलो स्टुटेंट्स आजगे सेशन में बात करेंगे लास्ट टाइम आप लोगों ने एसीडिटी पढ़ी है जो एसीडिक स्टेंथ है उसी में कंटिन्यू करते हुए अपन टॉपिक डिसकस करेंगे देखेगा यहां पर कुछ रियक्शन्स हैं जो आपके एसीडिक हैं जैसे आपके एलकॉल हो गया फिनोल हो गया और कार्बोक्सलिक एसीड हो गया उससे रिलेटेड जो कुछ रियक्शन्स हैं कि कौन-कौन से कंपाउंड जो है वो रियेजेंट के साथ रियक्ट करते हैं और अपनी एसीडिक स्ट्रेंथ को डिफाइन करते हैं उनके बार करते हैं सम रियक्शन ओफ एसीडिक एसीडिक इस्ट्रेंथ सम रियक्शन ओफ एसीडिक स्ट्रेंथ इसमें देखिएगा कौन सा रियेजेंट यूज किया जा रहा है तो अपन लिख सकते हैं रियक्शन वेट पिर बनने वाला जो प्रोडेक्ट है उसको अपन देखेंगे और रियक्शन गिवन बाई तो आपके फ़र्स्ट हो जाता है एलकोहल सेकेंड हो जाता है फिनॉल और थर्ड हो जाता है कार्बोक्सलीक एसेंट क्लेर बटन तो देखो जब भी अपन बात करते हैं फ़र्स्ट की कोई भी एक्टिव मेटल के साथ एक्टिव मेटल्स लाइक आपके स्टोडियम, पोटेसियम, अलुमिनियम यह हो गए इनके साथ कौन-कौन रियक्ट कर पाता है तो देखिएगा यहां पर एलकोहल जो है वो रियक्ट करेगा और प्रोडेक्ट के फ़र्म में हाइड्रोजन गेस रिलीज करवाता है हाइड्रोजन गेस यहां पर प्रोड्यूज होती है ऐसे ही एरोमेटिक एलकोहल जिसे आप कहरें फिनोल फिनोल भी रियक्ट करता है यहां पर और अपनी एसडिटी डिफाइन करता है और हाइड्रोजन गेस रिलीज करता है ऐसे ही एसीड भी यहाँ पर क्या करेगा बटा हाइड्रोजन गैस रिलीज कर रियक्टिविटी शो करता है तो अपन कह सकते हैं यहाँ पर कि एलकॉल पिनॉल और एसीड तीनों ही क्या होते हैं एसीडिक नेचर के होते हैं सेकिन आजाता है आपके सोडियम हाइड्राइड के साथ सोडियम हाइड्राइड के साथ रियक्ट करते हैं तो हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है तो यहाँ पर एलकॉहल रियक्ट करेगा पिनॉल भी रियक्ट करेगा और एसीड भी रियक्ट करता है ठीक है इसके बाद अब ॉटियम एम हमिन भी एलकॉछ फिनल के साथ रожд टे ता यहां पर प्रोडेक्ट बन जाएगा आपके अपॉण और, फॉपन कह सकते हें यहां पर और और प्लाउल करेगा यहां और आप बोक्सलिक एसेड भी रिएक्ट करता है। नेक्स देखिएगा गिर्ण्यार रियेजेंट गिर्ण्यार रियेजेंट के बारे में सभी बच्चे जानते होंगे बटा ठीक है आरेमजी एक्स जिसे पॉमन फॉर्मेट में लिखते हैं यहां आपन यूज कर रहे हैं CS3-MG-BR मैथिल मेगनेसियम ब्रोमाइड ठीक है तो देखिएगा जब भी गिर्ण्यार रियेजेंट की बात की जाती है बटा तो गिर्ण्यार रियेजेंट जो होता है वो एलकोहल, फिनॉल और कार्वोक्सलिक एसिड के साथ रियक्ट कर हाइड्रोकारबन जैसे यहां पर आप stripe ले रहे हैं तो बनेका प्रोडेक्ट मेथन हाइड्रोकारबन में चेंज हो जाता है बटा ठीक है, तो अबन कह सकते हैं एलकोहल भी रियक्ट करेगा गिर्ण्यार रियेजेंट के साथ, फिनॉल भी रियक्ट करेगा और कार्वोक्स अपने पर आप ले सकते हैं जैसे एने वेट्ट तो अपन कहेंगे सोडियम हाइड्रोकसाइड एलकोहल के साथ रियक्ट नहीं कर पाता क्यों क्योंकि यहां पर डिसोशेशन एनेर्जी में डिफरेंस आ जाता है बेटा तो अपन कहेंगे यहां कि यह कोई रियक्षन नहीं करेगा बट कार्बोकसलिक एसिड रियेक्ट करेगा और फिनॉल भी रियेक्ट नहीं करेगा कार्बोकसलिक एसिड यहां पर H2O प्रोडेक्ट प्रोडिूस करता है बहता ठीक है तो अपन कहें सकते हैं एने वेट्च H2O release करेगा किसके साथ only acid के साथ carboxylic acid के साथ ठीक है यहाँ पर alcohol और phenol के साथ कोई reaction show नहीं करता है नेक्स्ट आता है आपके यहाँ पर NaHCO3 क्या आता है बटा NaHCO3 sodium bicarbonate बोल लो या फिर sodium hydrogen carbonate बोल दो clear तो अपन कहा सकते हैं यहाँ पर जो product होगा वो H2CO3 बनता है बट अलकोहल और phenol कोई reaction नहीं करते normal alcohol और normal phenol यहाँ पर कोई reaction नहीं करते sodium bicarbonate के साथ clear इसमें केवल acid ही react करता है ठीक है और क्या produce करता है H2CO3 इसको आप यूँ भी लिख सकते हैं बटा H2O प्लास CO2 इस form में भी इसको लिखा जा सकता है ठीक है अब देखिएगा यहाँ पर NA at CO3 में आपने काफी बार क्यूसन देखे होंगे कि phenol भी react कर रहा है और product बना रहा है बट अपने अभी अभी बात किये phenol कोई reaction नहीं कर रहा तो यहाँ पर exception है एक बेटा exception हो जाता है आपके nitro phenol क्या हो जाता है exception आपके nitro phenol अब nitro phenol जो है वो mononitro phenol हो सकता है di nitro phenol हो सकता है वो tri nitro phenol हो सकता है तो यह जो है वो reaction करता है sodium by carbonate के साथ ठीक है और produce करेगा H2O और CO2 ठीक है तो अब आपन कह सकते हैं यहाँ पर acidic strength द्वारा acidic strength द्वारा यहाँ पर बनने वाले जो भी product होंगे वो यह होंगे ठीक है यहाँ पर देखिएगा active metal के साथ आप reaction करवा रहे हैं alcohol की, phenol की और carboxylic acid की तो hydrogen gas release हो रही है sodium hydride के साथ करवाते हैं तो भी hydrogen release होती है sodium amine के साथ करवाते हैं तो ammonia produce होता है ठीक है और यह तीनों react करते हैं गिर्णया रियेजेंट देखिएगा गिर्णया रियेजेंट एक ऐसा रियेजेंट है जो complete organic chemistry में almost compound के साथ react कर जाता है क्यों इसकी reactivity high होती है ठीक है तो अपन कह सकते हैं यह acid आल्मोस्ट यह तीनों क्या है acid है तो अपन कहेंगे acid के साथ react करते ही यह hydrocarbon methane में convert हो जाता है बटा यहाँ पर NOH की बात करें तो अल्कॉल और फिनोल कोई reaction नहीं कर रहें ठीक है कोई reaction नहीं करते बट acid reaction कर H2O release करवाता है क्यों क्यों क्योंकि यहाँ पर NOH और अल्कॉल और फिनोल का जो dissociation energy का gap है वो बहुत जादा हो जाता है इस वज़े से यह react नहीं कर पाते सोडियम bicarbonates थे react नहीं करते बट phenol में nitro phenol क्या कर पाता है react कर पाता है ठीक है तो अपन कह सकते हैं कि mono nitro phenol या one nitro phenol यूं बोल सकते हैं आप two nitro phenol बोल सकते हैं और three nitro phenol बोल सकते हैं ठीक है तो यहाँ पर देखिएगा mono di trine क्यों कहा गया है कि एक से जद्धा nitro group यहाँ पर add किये जा सकते हैं तो उस condition में भी यह क्या करेगा react करेगा किसके साथ sodium hydrogen carbonate के साथ या sodium by carbonate के साथ यह react करता है ठीक है इसमें आपको कोई doubt हो तो आप message कर सकते हैं और इसका screenshot ले लीजिएगा बटा कि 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 अगे बड़े हैं तो देखेगा अगे यह तो हो गया बटा आपके acidic strength से related कुछ reaction के क्यूशन पूछ लिए जाते हैं यहां से definite क्यूशन आता है यहां से कि अधिक नेक्स्ट है आपके बड़ा basic strength नेक्स्ट टॉपिक लेते हैं आज कि बैस्टिक कि स्ट्रेंट का मतलब आप नाम से भी समझ सकते हैं शार्य शामर थे बैसिक स्ट्रेंट वपन कह सकते हैं कि जब कोई ओ एच माइनस आयन सोलुशन में इंक्रीज होता है तो सोलुशन बैसिक हो जाता है ठीक है और एच प्लस आयन ज्यादा होता है तो एसिडिक हो जाता है या यूं कह सकते हैं आप ऐसे कंपोनेंट या कंपाउंड जो लोन पे outta या अपने इलक्टोन डोनेट करते हैं वो असेप्ट करते हैं वो आस्टिड़ की तरह पिहेव करते हैं लेकिन बेटा आपको द्यान होना चाहिए अपन पढ़ रहे हैं और्गेनिक केमेस्ट्री में आपके एमीन की बात की जाती है जब भी बेसिक स्ट्रेंथ की बात आती है तो वहां पर मौस्टली एमीन को आप डिसकस करते हैं ठीक है तो देखिएगा एमीन में नाइट्रोजन एटम पर्जेंट होता है ठीक है नाइट्रोजन एन ठीक है यहां पर लोन पेयर होगा नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर पर्जेंट होता है ठीक है इसी वज़ए से और्गेनिक केमेस्ट्री में एमीन को क्या कह दिया जाता है और्गेनिक बैस कह दिया जाता है क्या कह दिया जाता है बटा और्गेनिक बैस ठीक है तौपन कह सकते हैं कि नाइट्रोजन पर लोन पेर के कारण loan pair की presence के कारण amine को organic base कहा जाता है ठीक है अब अपन बात करते हैं कि यहाँ पर जो amine है वो किस तरीके से अपने basic strength को define कर पाता है तो देखिएगा बटा जैसे ही अपन बात करते हैं आर एनेच टू लॉन पेर आप इसको यूँ भी लिख सकते हैं इन वाटर ठीक है वाटर के साथ जैसे ही यह रियक्ट होगा क्या बना लेगा एनेच थ्री ओएच ठीक है जब इसकी basicity defined होती है तो उसको represent करते हैं बटा इस तरीके से के बी के फोर्म में ठीक है और यह हो जाता है आपके आर एनेच थ्री प्लस प्लस ओएक्स माइनस तो ओएक्स माइनस तो लिशन में इंक्रीज हो जाता है जिससे आप basic medium कहेंगे इसको आप इस तरीके से भी रिपर्जेंट कर सकते हैं और और र एनेच टू प्लस एक्स तू ओओ इसको मैं लिखू और इसका और इसका basic form जो हो जाएगा वो हो जाएगा आर एनेच थ्री प्लस प्लस ओएच माइनस ठीक है कांसेंट्रेशन ओएच माइनस की कोंसेंट्रेशन ठीक है सांदरता और रियक्टेंट क्या है आपके एमीन और ऑपन के सकते हैं के बिडारेक्ट पॉस्टनल है किसके ओएच माइनस के तो आप लिख सकते हैं पर के भी डायरेक्ट पॉस्टनल ओएच माइनस ठीक है बटा फिर यहां पर बात आती है कि जब भी अपन कहेंगे कि यह बैसिसिटी शो कैसे कर पाएगा तो अब अब देख रहे हैं कि एमीन को वोटर के साथ रियक्ट करवाया तो यहां पर किसका कंसेंट्रेशन इंक्रीज हो गया ओएच माइनस आयन का ठीक है और कहां जाता है यहां पर बेटा जो जितना यह नौट में देखेगा कि इस्ट्रॉंग बैस होगा वो क्या होगा वीक कॉंजुगेट एसिड होगा क्या होगा वीक कॉंजुगेट एसिड इट में अपन कह सकते हैं स्ट्रॉंग बैस परबल शार क्या बनाएगा वीक दुर्बल सयुग्मी अम्ल बनाएगा वेटा क्या बनाएगा दुर्बल सयुग्मी अम्ल बनाता है ठीक है और अपन कहें वीक बैस तो यह हो जाएगा स्ट्रॉंग कॉंजुगेट एसिड परबल सयुग्मी अम्ल बनाता है ठीक है तो यह बात आपको ध्यान होनी चाहिए पर तो अपन कह सकते हैं यहां पर यह तो क्या हो गया बटा बैस यह तो हो जाता है आपके एमीन तो बैस एच प्लस दे रहा है तो एच टू ओ क्या हो जाएगा एसिड पर और यह क्या हो जाएगा conjugate acid और ये क्या हो जाएगा conjugate base इस reaction में या इस basic format में किसी को कोई doubt हो तो आप बता सकते हैं बटा इसका screenshot ले लीजिएगा कि इक है कि आगे बढ़ते हैं आपन है कि इस के सिन सोट ले लिए रिक है अब देखेंगे बटा इसमें बात करेंगे बैसिक स्टेंथ में कि किस तरीके से एमीन के एक्जाम्पल ने ठीक है और वहां पर इसकी रिलेटिविटी देखें तो देखेंगा यहां पर स्टेंथ जो है वो इस तरीके से होती है बैसिक स्टेंथ डाइरेक्ट प्रपोर्शनल हो जाती है आपके लॉन पेयर डेंसिटी के ठीक है देखो जब भी एमीन के आप बैसिक स्टेंथ देखते हैं तो यहां पर दो फैक्टर सबसे ज़्यादा यूज किये जाते हैं कि फॉस्ट हो जाता है आपके लॉन पेयर डेंसिटी क्या हो जाता है लॉन पेयर डेंसिटी ठीक है दूसरी हो जाती है आपके कि स्टेबिलिटी प्रोटो नेटेड एमीन क्या हो जाता है प्रोटो नेटेड एमीन का स्टेबिलिटी ठीक है अब देखो जब अपन बात करते हैं कि रिलेशन क्या होगा कि रिलेशन से आप आपके बेसिक स्ट्रेंद को बताना हो तो आप बता सकते हैं बेसिक स्ट्रेंद डाइरेक्ट प्रोपोर्शनल लॉन पेर डेंसिटी मतलब लॉन पेर की डेंसिटी जितनी जादा होगी वो उतना ही जादा बेसिक होगा कंपाउंड जो एमीन है वो और अपन कह सकते हैं यह इन्वार्सली होता है इडवल्यूजी मतलब इलेक्ट्रोन विड्रेविंग ग्रूप इलेक्ट्रोन ग्राही समू के यह आप यहाँ पर लिख सकते हैं माइनस आई इफेक्ट क्या लिख सकते हैं माइनस आई इफेक्ट लिख सकते हैं कि जितना माइनस आई इफेक्ट इंक्रीज होगा बेसिजिटी उतनी ही डिक्रीज हो जाती है केर ऐसे यह बात करते हैं ये डारेक्ट प्रपोर्चनल होता है ए डी जी यह आप लिख सकते हैं ई या शी ए शी एलैक्रोण डॉनेटिंग गृप और उक्तरों स्वेलीजिंग गृप और आप लिख सकते हैं प्लास आई किल एफ़ेक्ट ठीक है यह relation है इसमें एक relation आता है आपके basic strength inversely होता है लॉन पेर डी लॉकलाइजेशन लॉन पेर डी लॉकलाइजेशन एकाके electron यूग्म का विस्तानी करण तो अपन कह सकते हैं कि वास्तम में विस्तानी करण है क्या जानते बटा देखिएगा विस्तानी करण का मतलब है कि कोई भी लॉन पेर जैसे अपन बात करते हैं एनिलीन की यह क्या बटा एनिलीन है है की नहीं एनिलीन के nitrogen के पास लॉन पेर है कोंजूगेट सिस्टम सैउग्मी निकाई इसके साथ अटेच है ठीक है सैउग्मी निकाई कोंजूगेट सिस्टम अटेच है जहां से लॉन पेर माइग्रेट करता है बेंजीन रिंग की और बेंजीन रिंग में electron density बढ़ा देता है तो लॉन पेर का माइग्रेशन ही क्या कहलाता है लॉन पेर डिलोकेलाइजेशन कहलाता है ठीक है तो यह बात किलियर हो गई कि long pair delocalization के inverse होता है basic strength clear वो आपन बात करेंगे stability of protonated amine में ठीक है एक बार में ये relation आपको बता दे रहा हूं दुबारा से तो देखिएगा basic strength direct proportional होता है long pair density के कि जैसे जैसे long pair की density increase होगी basicity भी increase होगी ऐसे ही अपन बात करते हैं कि basic strength inversely होता है EWZ या minus I effect के basic strength direct proportional होता है EDZ group के या ERZ और अपन लिख सकते हैं plus I effect के ठीक है बटा ओके और long pair de-localization के inversely होता है clear यहां पर देखिएगा कुछ example है उनको अपन discuss कर लेते हैं कुछ example है जैसे ammonia अपनिया पॉस्पेइन यह एक ही ग्रूप के हाइड्राइड है कि नाइट्रोजन फेमेली के हाइड्राइड होते हैं अब यदि आपको पूछ लिए जाए कि इनका basic nature सबसे जादा या basic strength more than होगी ठीक है तो आप क्या answer देंगे किस तरीके से देंगे तो देखिएगा पहलाई पॉइंट है आपके पास long pair density इन सब में सबसे जादा density किसकी है वेटा जिसका सबसे कम size होगा और सबसे कम size किसका है नाइट्रोजन का तो अपन कह सकते हैं small size मौर लॉन पेर डेंसिटी या आप बोल सकते हैं high लॉन पेर डेंसिटी ओके उच्छ एकाग की इलेक्ट्रोन योगम घनत्व ओके तो अपन कहेंगे कि जिसका size सबसे छोटा होगा उसका लॉन पेर डेंसिटी जादा होगा और जिसका लॉन पेर डेंसिटी जादा होता है बैसिक स्ट्रेंथ उतनी ही जादा हो जाती है ठीक है तो अपन कह सकते हैं और में सबसे जादा अमोनिया का बैसिक स्ट्रेंथ होगा और ये फाइनल ओडर हो जाता है ठीक है नेक्स्ट एक्जामपल लेते हैं आप एक हो जाता है इसमें बैसिक स्ट्रेंथ का ओर बताईए माल लेते हैं इसको ए बी सी और यह हो गया डी तो बैसिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होगी बताई बटांग और के बटांग बताओ इसका बैसिक स्ट्रेंथ बताईए तो देखेगा यहां पर आप बता सकते हैं कि माइनस आइफेक्ट है ठीक है तो इलेक्ट्रोन यहां कंजूम हो रहे हैं या लोन पेर यहां कंजूम हो रहे हैं और इलेक्ट्रोन डेंसिटी टिक्रीज हो रही है हाइड्रोजन का आइफेक्ट जीरो होता है और प्लस आइफेक्ट इससे ज्यादा प्लस आइफेक्ट इथाईल ग्रूप में तो अपन कह सकते हैं सबसे कम तो किसका हो जाएगा बैसिक स्टेंट एका और सबसे ज्यादा डी का तो ओडर क्या हो जाएगा बिटा डी कि सी बी और कि यह ओडर हो जाता है कि यह बैसिक स्ट्रेंद का ओडर होगा ठीक है ऐसे अपन देखते हैं कि यह स्क्रीन सोट ले लीजिएगा इसका कुछ एक्जामपल बताईए इसमें बैसिक स्ट्रेंद का ओडर बताईए तो देखेगा जहां जहां इलेक्ट्रोन विड्रेविंग ग्रूप है वहां आप जोड़ सकते हैं कि बैसिक स्ट्रेंद का ओडर बताईए स्ट्रेंद डिक्रीज होगा ठीक है सब्से ज्यादा बैसिक स्ट्रेंद जो है वह यहां होगा क्यों क्यों कि यहांओ पर आपके प्लस आर और प्लस आई दोंओ गृप एक्टिव हैं या इफेक्ट सोरी दोनों इफेक्ट एक्ट्यू है ठीक है दूसरी बात बन करें यहां पर प्लस आई फेक्ट है ओके यहां देखें तो यह इलक्ट्रान विँड्रेविंग गरूप है ठीक है इलक्ट्रान ले रहा है यहां देखें तो भी यहां कर रहा है इल्क्रान ले रहा है तो loan pair consume हो जाएगा ठीक है basic strength decrease हो जाती है ठीक है तो order हो जाएगा सबसे ज़्यादा बाल लेते हैं ये A है ये B है ये C है ये D है और ये E है ठीक है तो यहाँ पर E सबसे ज़्यादा फिर D अब देखिएगा A और C में बताईएगा और B में इन तीनों में सबसे ज़्यादा basic strength किसकी होगी नॉर्मल वाले की इसमें कोई EWZ group नहीं जुड़ा हुआ है तो यहाँ पर आजाएगा B next C और last में A यह ओडर हो जाता है बटा ठीक है next question देखिएगा इस question में किसको doubt हो तो आप message कर सकते हैं next question देखिएगा pH NH2 pH NH pH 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 का मतलब है यहाँ पर Ph Ph और Ph इसमें basic strength का order बताईएगा बताओ बटा प्रेम स्वामी बी यह वाला क्या प्रोब्रम है इसमें अच्छा इन तीनों में ज्यादा basic strength भी की है हाँ बिलकुल सही है ठीक है बटा next बताओ इसमें basic strength का order बताईए बटा बटाओ देखो यहाँ पर resonance है in resonance जिससे lone pair ट्रेप कर लिया जाता है यहाँ पर दो फिनाईल गूरूप आगे तो ज्यादा टाइम तक lone pair को ट्रेप किया जाएगा और यहाँ पर तीन फिनाईल गूरूप आ गए तो और भी ज्यादा टाइम तक lone pair को ट्रेप किया जाएगा या पकड़ा हुआ रखा जाएगा तो अपन कह सकते हैं सबसे ज्यादा basic nature जो है वो एनिलीन का हो जाएगा फिर डाइफिनाईल एमीन का और फिर ट्राइफिनाईल एमीन का इस तरीके से आप लिख सकते हैं यह order हो जाता है ठीक है बटा इसके बाद देखेगा कुछ example और ले लेते हैं अपन नोट कर लिया होगा इरेज कर दें नेक्स देखेए गवाटा example है आपके cx3, cx2, nx2 cx3, cx double bond cx double bond यह आजाएगा आपके cx2 double bond cx nx2 cx triple bond c nx2 यह a, b और c इनमें basic strength बताईएगा आप लोग basic strength order बताईए next question है आपके cx3, cx2, nx2, cx3, cx double bond nx2, cx1, cx2, cx3, cx3 A, B और C दोनों क्युस्टन को सोल करेगा बटा यहां पर देखिएगा प्लस आइफेक्ट ठीक है, basic strength increase, यहां देखिएगा इस कारवन को देखिएगा SP2 hybridized carbon मतलब S character high हो गया इस कारवन के comparatively इस कारवन का S character high हो गया S character high हो गया मतलब electron negativity high हो गई इसका मतलब minus high effect generate हो जाता है ऐसे ही यहां पर SP ठीक है S character और ज़्यादा high हो गई negativity और ज़्यादा हो गई वपन कह सकते हैं कि यहां पर A सबसे ज़्यादा basic nature का होगा फिर B और C सबसे कम basic nature का होगा गटा clear? ओके? नेक्स देखेगा गटा इन तीनों में बताईएगा पर आपड़ा पताईएएएगे एक में A, B, C दो में B, C, A ज़्यादा बीका होगा? नई यह रोंगे बैटा यह वाला देखो सेकेंड में देखेएगे बड़ा यहां पर S करेक्टर अभी भी क्या रहा है? S P 3 कमा रहा है प्लस आई फेक्ट ही जनरेट हो रहा है बटा यहां पर डेबल पॉंड आ गया कार्बन का तो S P 2 हो जाता है यहां कार्बन का S P आ गया उनली ठीक है? उसब से ज़्यादा क्या हो जाएगा? A, फिर B, और फिर C होगा क्लियर? ठीक है बटा? बात क्लियर हो गई क्या? देखो जला ध्यान से यह वन डीगरी एमीन हो गया यह इमाइन हो गया और यह साइनाइड हो गया ठीक है? यहां पर किसका ओर्डर होगा बटा? ध्यान से देखो क्या यह ओडर सही है क्या? यह वाला ओडर क्या इस कंपाउंड को इन कंपाउंड को इन पेर को आप SP2, SP और SP3 से डिटर्माइन कर सकते हैं क्या? बताओ बटा? यहां पर इलेक्रोन डेंसिटी को देखा जाएगा बटा इसे देखा जाएगा? इलेक्रोन डेंसिटी को और इन तीनों में इलेक्रोन डेंसिटी किसकी ज़्यादा होगी देखो यहां पर नाइट्रोजन की फिर यहां पर इस नाइट्रोजन की और इसमें सबसे कम हो जाएगा तो कभी भी यह नहीं कर देना इस पर ऐसे युगम को ऐसे पेर को आपको डिटर्माइन नहीं करना है ठीक है इसका ओडर जो है वो जाता है सी बी ए कि यह कर्रेक्ट ओडर होगा विटा कि कर दो को को डाउट को देखो मैंने ये बात इसलिए बताइए कि ऐसे पेर जब आ जाते हैं तो वहां पर आपको एलेक्टॉन डेनसीटी को चेक करना है विटा लॉन पर डेनसीटी जिसे कह रहे हैं long pair density जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा क्या हो जाएगा basic nature आ जाएगा या basic strength हो जाएगी बता बटा आप कोई doubt किसी को ओके बटा नेक्स देखो यहाँ पर मैं a question ओ ले लेता हूँ आपके लिए अक्सल बच्चे गल्टी कर जाते हैं तो देखेगा अब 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 यह क्यों सॉल करो जल्दी आंसर बताओ इसका सबसे ज़्यादा basic strength किसकी होगी इसमें order क्या होगा माल लेते हैं यह हो गया a यह b यह c और यह d इनमें सबसे ज़्यादा बेसिक strength किसकी होगी इस compound में यह इस क्यूशन में इन compounds में basic strength किसका ज़्यादा होगा बताएगा बटा जल्दी बताओ बटा देखो सॉल करते हैं यहाँ पर देखेगा nitrogen है यहाँ सिएच्टू ग्रूप सिएच्टू ग्रूप मिथाइलीन ग्रूप पर्जेंट जो प्लस आइफेक्ट शो करेंगे क्या हो गया लॉन पर डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है तो सबसे ज़्यादा क्या होगा इसका basic strength होगा एक है क्योंकि इसमें एक ही एनेच ग्रूप है पूरी रिंग में यहाँ पर दो दो एनेच हैं अब क्या होता बेटा ऐसे क्यूशन को जब भी आप सोल करें तो ध्यान रहे कि यदि सेम एटम आ रहा है एलेक्ट्रोन नेगेटिव एटम और आपको किसी एक पर लॉन पर डेंसिटी डिफाइन करनी है तो आपको सीधा सीधा बात ध्यान रखना है कि दूसरा नाइट्रोजन इडब्ल्यू जी की तरह भी हैव करता है ठीक है इसका मतलब इलेक्ट्रोन क्या क पर लॉन पर डेंसिटी डिक्रीज हो जाती है क्या हो जाती है डिक्रीज अब इसमें करें यहां पर देखिएगा यहां पर नाइट्रो ग्रूप है तो इधर से यह इधार होगा कि यूँ ठीक है तो यहां पर भी क्या हो रहा है पर एलेक्ट्रोन डेंसिटी हो रहा है और यहां पर देखिएगा इधर लोन पर डेंसिटी अब कि किसमें कुम इलेक्ट्रोन डेंसिटी तो देखेगा यहां पर lone pair जो है इन दोनों के comparatively nitrogen distance ज्यादा इसमें है तो lone pair density कम इसमें होगी ठीक है इसका मतलब यहां से lone pair distance wise है यहां nitro group तो nitro group पूरा का पूरा क्या होता है EWG group होता है कि नहीं होता बैटा होता है EWG group होता है यह बटा ठीक है तो अपन कह सकते हैं यहां पर क्या बात आ जाएगी कि completely इन तीनों में सबसे कम basic strength इसकी होगी इसकी होगी इसकी कम basic strength होगी बटा ठीक है अब इन तीनों में order हो जाएगा आपके A फिर आ जाएगा B और फिर आ जाएगा D क्यों इसमें और इसमें देखेगा यह और यह group same है बट यहां पर nitro group जो एक क्या है EWZ group होता है ठीक है तो अपन कह सकते हैं सी से जादा D का basic strength होगा और यह order हो जाता है ठीक है बटा तो यह बात आपके clear हो रही की नहीं हो रही इस वाले question में किसी ओको doubt बढ़ा बटा पक्का यह हो यह सारे points ओके नेक्स चलते हैं अपन अब देखेगा यह हो गया इसमें mostly long pair density जो order है उसके according almost fusion आपके इसी type से पूछे जाते हैं अब अपन बात करते हैं stability of protonated amine की stability of protonated amine को देखेगा किस तरीके से इसकी stability को define किया जाता है अब अपन बात करते हैं stability of protonated amine को देखेगा जैसे ही आप लेते हैं amine आर एनेक्स 2 प्लस प्रोटोन जो एक एक एसीड होता हैं क्या हो जाएगा यह आर एनेस 3 प्लस प्रोटन अटेड प्लस प्रोटन अटेड अब में आ जाता है अब इसको क्या कहा जाएगा protonated amine कहा जाएगा बटा क्या हो जाएगा protonated amine ओके देखो जब भी अपन बात करते हैं protonated amine की उसमें stability को define करेंगे ठीक है और जैसे जैसे यहां पर एलकील ग्रूप भड़ता जाता है ठीक है protonated amine पर proton add होने का या protonation डाउन होता चला जाता है decrease होता चला जाता है ठीक है तो अपन कहेंगे stability किसकी जादा होगी जिसमें alkyl group कम होगा यहां पर जैसे यह बात करते हैं stability की तो आप कहेंगे NH3 यहां पर जो order होगा वो इस तरीके से हो जाएगा NH3 इसके बाद R NH2 R2NH और R3N क्लियर क्यों कि यहां पर जो है बटा alkyl group की वजह से जो आपके हिंड्रेंस डवलप होता है जिससे प्रोटोन जुड़ने का सामर्थे क्या हो जाता है कम हो जाता है प्रोटोनेशन स्ट्रेंथ डाउन हो जाती है यहां पर ठीक है और बेसिक ओर यह माना जाता है यह सिंपल ओडर माल लिया जाता है अब देखो यहां पर इससे पहले इस्टेबिलिटी और प्रोटोनेटेड एमीन को जब भी डिसकस करते हैं तो एक फेमस एक्जामपल काम में लिया जाता है वो है आपके ग्वानिडीन जो एक प्रोटोनेटेड एमीन का बेस्ट एक्जामपल माना जाता है वेटा ठीक है नॉर्मल अपन जब भी बात करते हैं कि इसको प्रोटोन के साथ एड करवाएंगे या रियक्ट करवाएंगे एसिड के साथ तो यह ओडर नॉर्मली आपको मिलेगा बट यहाँ एक्जामपल को अपन डिसकस करते हैं जिसमें इसकी स्टेबिलिटी को डिसाइड कर पाएंगे देखो ग्यानिदीन होता क्या है ग्यानिदीन देखेगा न he double bond C NH2 NH2 ओके यह ग्यानेडीन है डबल बॉन्डेड नाइट्रोजन इसमें पर्जेंट उता है इसमें देखेगा बटा रेजोनेंस मिलता है क्या मिलता है रेजोनेंस मिलता है इस रेजोनेंस की वज़े से ही यह stability को define कर पाता है और ज़्यादा प्रोटेनेटेड एमीन कहलाता है तो यह एक आपके एमीन में सबसे best प्रोटेनेटेड एमीन का example भी माना जाता है ठीक है इससे लेटेड अपने काफी सारे question भी discuss करेंगे कि किस तरीके से इसको best माना जा रहा है देखेगा इसमे रेजोनेटिक स्टेक्चर बनेगी रेजोनेंस होगा मान लेते हैं यहाँ वाला लोन पेर यहाँ चला जाता है और पाई बॉन नाइट्रोजन के पास चला जाता है तो यहाँ बन जाएगा एन एच माइनस सी डवल बॉन एन एच टू प्लस और अब यहाँ पे रहेगा एन एच टू ओके फिर क्या होता है यह वाला एन एच जो एन एच टू एल लोन पेर और यह वाला यहाँ पर चला जाता है ओके तो क्या बन जाएगा बटा एन एच माइनस सी एन एच टू अब डवल बॉन कहां जाएगा इस नाइट्रोजन पे आ जाएगा ठीक है अब यह क्या हो जाएगा पॉसिटी हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से यह रेजोनेंस कम्प्लीट होता है अब अब बात कर रहे हैं प्रोटोनेटेड एमीन की कि प्रोटोनेटेड एमीन कब कहा जाएगा इसको तो देखो बटा इसमें रेजोनेंस हो रहा है इसका रेजोनेटिक हाइब्रिड जो है वो हो जाता है आपके एन एच इसको मैं यू लिख सकता हूँ यह पार्सियली नेगेटिव हो जाएगा यह दोनों पार्सियली पॉजिटिव हो जाएंगे बटा क्या हो जाएंगे पार्सियली पॉजिटिव हो जाएंगे अब देखो यहां पर क्या बात आएगी कि इन सभी नाइट्रोजन में बैस्ट प्रोटनिटेड नाइट्रोजन हो होगा तो प्रोटोन क्या होता है पोजिटिव होता है कि नहीं होता है कि समझा रहा होगा तो देखो प्रोटोन कब असेप्ट होगा जब इसको एलेक्ट्रोन मिलेगा वपन कह सकते हैं यह वाला जो नाइट्रोजन है वो क्या है बेस्ट प्रोटोनेटिंग साइट इसको क्या नाम देंगे बैस्ट प्रोटो नेटिंग साइट नाम दे देते हैं क्लियर बटा इसमें कोई डाउट अब देखो यहां पर यहां पर जब भी क्या आजाएं माइनस चार आजाएं तो वहां पर यह प्रोटोन अटेच हो सकता है देखो जब भी अपन बात करते हैं बैस्ट प्रोटेनेटिंग साइट की तो ग्वैनिडीन में बैस्ट प्रोटेनेटिंग साइट पाई जाती है इसलिए यह सबसे ज़्यादा स्टेबिलीटी शो करता है ठीक है यह स्टेबिलीटी का रीजन क्या है रेजोनेंज ठीक है इसलिए इसको क्या कहा जाता है बहुर्टेबल प्रोटोनिटेड एमीन कromagnसी हो जाती है ग्वैनिडीन हो जाती है व향 क्लियर वेटण अब देखो आप complete proton को सभी में add करवा सकते हैं ठीक है कि जैसे यहां से इलेक्ट्रोन यहां जाएगा यहां से इलेक्ट्रोन यहां जा रहा है तो protonated side मानी जाती है ठीक है साइट हो जाएगी आपके क्लियर यह बात क्लियर हो रही है ना ओके अब अपन बात कर लेते हैं यहां पर जो एलिफेटिक एमीन से हैं उनकी basic strength की अभी तक तो अपन ने डिसकस किया है कि एमीन को किस तरीके से basic strength wise किया जा सकता है अब अपन specific बात करते हैं एलिफेटिक एमीन की हाँ बैटा इसमें किसी को को डाउट अच्छा ठीक है कि आगे बढ़ें कि नेक्स्स लेते हैं मैटा अगे चलें देखो अगे चलें बैस्टिक स्ट्रेंथ अफ एलिफेटिक एमीन बैसिक स्ट्रेंट ओफ एलिफेटिक एमीन देखेगा एलिफेटिक एमीन आपके हो जाते हैं जैसे अमोनिया लिया अमोनिया को एल्किल हेलाइड से रियक्ट करवाते हैं तो यहां पर यह क्या बन जाती है और एने टू रिलिफ हो जाता है क्या एक्स बेसिक रियक्शन से मैं इसको डिसकस कर रहा हूं ठीक है फिर अगें आर एक्स माइनस एक्स क्या हो जाएगा टू आर एने एच फिर आर एक्स माइनस एक्स आर थी एन ठीक है यह हो गया आपके क्या आमोनिया यह वन डिग्री एमीन यह टू डिग्री एमीन और यह ट्री डिग्री एमीन ओके जब भी एलिफेटिक की बात करते हैं तो बेसिक जो है वो लोन पेर के अकोर्डिंग आंसर जाता है कि बेसिक स्टेंद किसकी ज़्यादा होगी जिसमें प्लस आई फेक्ट ज़्यादा होगा तो आप देख सकते हैं यहां ओडर होगा आपके बेसिक स्टेंद का ओडर आर सी एस त्री एन सबसे ज़्यादा आर टू एनएच आर एनएच टू और एनएच टू और एनएच ट्री एलिफेटिक में जब भी बात करते हैं आर क्या है एलकाइल ग्रूप आर क्या यहां पर एलकाइल ग्रूप है बेटा ओके तो पन कह सकते हैं कि पलससाइफएक्ट आई यहां पर पलसाइफएक्ट नहीं है बट्रियल में जब देखा जाता है तो ये order incorrect माना जाता है, क्या माना जाता है, incorrect order माना जाता है, इस amine को decide करते हैं अपन दो factor द्वारा, कि वास्तम में alipatic amine की जो basic strength है, वास्तम में किस तरीके से decide की जाती है, इसके लिए कोन responsible होगा, तो यहाँ पर दो factor हैं जो man basic strength के लिए responsible होते हैं, first हो जाता है, एक तो आपके hysteric, tendrence, त्रिवीम विन्यास बाधा, त्रिवीम विन्यास बाधा, और second हो जाता है, solvation, solvation of amine, will icon, जिसे कहा जाता है, will icon, ठीक है, यहाँ पर त्रिवीम विन्यास बाधा, और यह हो जाएगा, amine का, will icon, क्या हो जाएगा, amine का, will icon, ठीक है बाधा, तो एक एक करके अपन इसको discuss कर लेते हैं, तो देखो, यह वाला order क्या होता है, यहाँ पर, गलत माना जाता है, ठीक है, वास्तम में, कौन सा order होगा फिर, तो देखेगा, पहले अपन discuss करते हैं, steric hindrance को, steric hindrance होता क्या है, इसको आप screenshot ले लीजिएगा, इसका screenshot ले ले, ताकि अपन one by one करके, दोनो जो responsible factor हैं, उनको discuss कर लेते हैं, ठीक है, अभी यह बात आपके, बिल्कुल clear हो जानी है, जैसे ही अपन उन दोनों पॉइंट्स को discuss करेंगे तो, ठीक है, पॉस्ट हो जाता है, hysteric hindrance, क्या हो जाएगा, hysteric hindrance, देखेगा, hysteric hindrance जो होता है, वो अपन कह सकते हैं, कि जैसे जैसे alkyl group बढ़ेगा, alkyl group increase होगा, hysteric hindrance भी increase होता है, और यहाँ पर, आपके hysteric effect की वज़े से proton जो है, वो attach नहीं हो पाता, ठीक है, तो अपन कहेंगे, ns3, r, ns2, r, r2, nh, r3, n, सबसे जादा hysteric hindrance, देखेगा, इसमें तो r है, इसको आप u denote कर सकते हैं, और इसको आप यू लिख सकते हैं, ओके, तो इसमें देखेगा, एक alkyl group और दो alkyl group, इसमें तीन alkyl group हो गए, और इसमें एक ही alkyl group है, तो proton का जो addition है, वो किसमें fast हो पाएगा, किस पे जल्दी हो पाएगा, जहाँ पर hysteric inheritance नहीं होगा, जादा नहीं होगा, है तो सही, एक alkyl group की वज़े से है, पर है तो सही, ठीक है, तो यहाँ पर सबसे जल्दी इन तीनों में, इन तीनों की बात कर रहे हैं, 1 degree, 2 degree और 3 degree है में इनकी, अमोनिया पर तो हो गए होगा, यहाँ पर first number पर, यहाँ पर second number पर, और यहाँ पर third number पर, ठीक है, इस तरीक प्रोटोनेशन इस तरीके से complete होता है, तो अब इनको one by one करके इस प्रोटोनेशन को समझ लेते हैं, ठीक है, तो यहाँ जो order है, इसी में मैं थोड़ा सा कर देता हूँ, order जो है, वो हो जाएगा, यह वाला, जब steric hindrance की बात की जाती है, तो order होता है, यहाँ पर कौन सा, यह वाला, ओके, यह वाला order यहाँ पर देखने को मिलता है आपको, कि किसका basic nature सबसे ज़्यादा होगा, किसकी वज़े से, hysteric hindrance की पुआ जैसे, त्रिवीम, विन्यास, बादा के कारण, ओके बैटा, सेकिंड हो जाता है आपके, सॉलवेशन, विलाइकन, सॉलवेशन, विलाइकन, देखेगा, विलाइकन की जब भी बात करते हैं, है अपन, अब यहां तक किसी को डाउट, ओके, नेक्स्ट अपन चलते हैं, सॉलवेशन, सॉलवेशन में देखेगा, आपके आता है, कि, नॉर्मली अमोनिया, ठीक है, सॉलवेशन में सिधा सा है, कि, एक्स्टो के साथ कितना बॉर्ण प्रिपेर हो रहा है, ठीक है, तो देखो, यहां पर जब भी अपन बात करते हैं, तो यह हो जाता है, अमोनिया, एक्स्टो के साथ, सॉलवेशन, तो एन, यहां पर O, X2 लिखेंगे, ठीक है, इसके बाद, H, हाइड्रोजन बॉंडिंग, O, X2, H, हाइड्रोजन बॉंडिंग, और H, हाइड्रोजन बॉंडिंग, ठीक है, तो अमोनिया के साथ, कितने वाटर मॉलिक्यूल एड्रोजन हो गए, जितना H2O मॉलिक्यूल एड्रोजन होगा, ठीक है, और कमपाउंड को उतना ही स्टेबिलिटी मिलता है, ठीक है, ऐसे ही अपन बात कर लेते हैं, सेकिंड, रन H2 प्लस H2O की, तो यहां आ जाएगा आपके, R, N, O, H2, H, हाइड्रोजन बांडी, O, H2, और H, हाइड्रोजन बांडी, O, H2, ठीक है, इस तरीके से, और नेक्स्ट अपन बात करते हैं, N, H, प्लस H2O, तो यह हो जाएगा, R, N, R, इसमें देखेगा, एक ही H है, और एक लॉन पेर है, तो, O, H2, H, हाइड्रोजन बांडी, O, H2, ठीक है, तो सबसे जादा जो है, वो, अमोनिया में, सॉल्वेशन दिख रहा है, ठीक है, यहां पर, R3, N, H2O, तो पन कहेंगे, R, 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 और, O, H2O, यहां पर, हाइड्रोजन बांडींग, ठीक है, इन सब में हाइड्रोजन बांडींग है, यहां पर, ओके, इस तरीके से यह जुड़ते हैं, तो यहां पर, सॉल्वेशन में, इसका जो ओर्डर है, सबसे ज़्यादा इस्टेबिलिटी, इसके सॉल्वेशन जितना ज़्यादा होगा, बेसिक स्टेंथ, उतनी ही ज़्यादा हो जाती है, ठीक है और कम है तो basic strength भी कम ही हो जाती है ठीक है तो order वो का वो मिलेगा आपको ns3 r ns2 r2 nh और r3n यह aliphatic amine के लिए basicity order हो गया basic ठीक है अब देखो यहां पर दो case generate होते हैं केस फॉस्ट कि इन एक्वस सोलुशन एक्वस सोलुशन की बात करें अपन एक्वस सोलुशन की बात करें तो aliphatic amine का आपको बताना होगा इसमें भी दो point आ जाते हैं एलकाइल ग्रूप की बात करें कि एलकाइल ग्रूप क्या है मैथिल है या एथिल है जितना large ग्रूप होगा ठीक है उतना plus effect भड़ता है ऐसा माना जाता है पर यहां पर सोलुशन की बात की जा रही है ठीक है तो देखिएगा इस r is equal to ch3 क्या माना जाए r is equal to ch3 माना जाए तो वास्तों में basicity order क्या होगा तो देखिएगा यहां पर जब भी अपन बात करते हैं cs3 की तो cs3 का hold twice nh सबसे जादा basic strength रखता है ठीक है as it इसको आपको ध्यान में रखना है बटा solvation सबसे जादा मिलता है यहां पर ठीक है next aqueous में आपके आज आता है c3 ns2 फिर c3 का hold twice and और सबसे कम हो जाता है बटा ammonia का ओके तो जब alkyl group methyl हो तो two degree amine one degree amine three degree amine और ammonia यह वाला order आपको देखने को मिलता है बटा ठीक है इसके बाद अपन बात करते हैं हाँ बटा कोई डाउट किसी को इसके बाद जब alkyl group methyl हो तो order हो जाता है आपके बटा बी आ जाता है इफ आर इस इक्वल टू सी टू एच पाइप तो देखेगा order मिलेगा CS2 यह C2H5 का होल ट्वाइस नह च तो एच पाइप का होल ट्वाइस न और C2H5 नह स्टू और अमोनिया इक है तो डिग्रिया मिन टिग्रिया मिन वन इग्रिया मिन और अमोनिया ठीक है तो यह तो हो गया आपके क्या एक्वास फोम में केस नमबर फॉस्ट क्या जाएगा इन एक्वास सॉलुशन में यह वाला order मिलेगा और यह वाला order मिलेगा केस सेकिंड देखते हैं बटा केस सेकिंड में आपके जो order मिलता है वो हो जाएगा देखेगा वेपर पेज की बात की जाती है और हमेशा ध्यान रटना वेपर पेज में लॉन पेयर क्या लॉन पेयर डेंसिटी में होती है या लॉन पेयर डेंसिटी के according इसका answer दिया जाता है किस में वेपर पेज में ठीक है तो जैसे जैसे ऐलकाइल गृॉफ इंक्रीज होगा वैसे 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 बैस्टिक स्ट्रेंट इंक्रीज होगी ठीक है ये बात आपको ध्यान होनी चाहिए तो अबन कह सकते हैं, आमोनिया R Ns21 The Amine फिर 2 degree Amine और फिर 3 degree Amine ये वाला ओडर वेपर फेज के लिए हो जाएगा ठीक है mostly कभी कभी बार ऐसा होता है कि कुछ नहीं दिया हुआ क्यूसन में और ओडर पूछ लिया जाता है तो आपको क्या बताना है बटा सीधा सीधा आपको बता देना है एक्वस को लेते हुए सबसे जादा अच्छा विचार करना है एक्वस को लेकर ठीक है जलिये अवस्ता में ये वास्वास्ता की बात है और ये एक्वस सोलुशन में या एक्वस फेज की बात हो जाती है ठीक है जलिये प्रावस्ता जलिये प्रावस्ता में ये ओडर आपको बताना है ठीक है नॉर्मली क्या करना है जब कि उसमें कुछ नहीं दिया हुआ मैथिल है तो ये ओडर एथिल है तो ये ओडर आपको बता देना है ठीक है बटा यहां किसी वो कोई डाउट तो इस तरीके से दो फैक्टर हैं यहां पर भी जो क्या कर रहे हैं अलिफेटिक एमीन को या एलिफेटिक एमीन की बैसिक स्ट्रेंथ को डिसाइड कर रहे है तो इसको आप नॉट कर लीजिएगा स्ट्रेंश लेजिएगा अगे बढ़ें देखो यह तो होता है एमीन से लेटेट बैसिक स्टेंड का कम्प्लीट पोर्बेट अब बात कर लेते हैं कुछ क्यूसंस की कि किस ताइब के और क्यूसंस आ सकते हैं क्यूसंस आ सकते हैं आुट इसमें order बताईए basicity का मान लेते हैं यह A हो गया यह B हो गया यह C हो गया यह D हो गया और यह E हो गया इनमें आपको basic strength का या basic city का order बताना है बताओ पड़ा पड़ाओ देखें देखो बेटा तो करते हैं यहां पर एनिलीन और यह वाला गुरूप यह दोनों ही क्या है कि अरो मैंटिक कि इसको देखो यह क्या हो जाएगा एलिफेटिक क्या हो जाएगा एलिफेटिक क्लियर और यह दोनों एरोमेटिक हैं पर यहां पर प्लस आइफेक्ट प्रियांपर प्लस आर और प्लस आइफेक्ट दोनों जन्रेट हो रहे हैं तो ध्यान रखिएगा जब भी आप बात करते हैं एलिफेटिक एमीन की बैसेजिटी ज्यादा होती है उसके बाद एरोमेटिक की ठीक है एरोमेटिक एमीन की यह ओडर आपको ध्यान होना चाहिए बैसिकली एलिफेटिक और एरोमेटिक एमीन ही है इसमें आपको डिसाइड करना है कि एलिफेटिक एमीन कौन सा है तो एलिफेटिक एमीन यह हो गया कि कि तो यहां पर क्या जाएगा सी सबसे ज्यादा हो गया पिर देखो इसमें एनलीन हो गया यह इन्हीन गरुप जुड़ा हुआ है और इसमें मेट होक्सी गुरुप जुड़ा हुआ है तो इन दोनों में decide करते हैं तो ज्यादा basic nature इसका मिलता है तो E हो जाएगा बेटा फिर हो जाता है D फिर हो जाता है A और फिर B बात क्लियर हो रही है क्या कुछ समझ आया यहाँ पर माइनस एफेक्ट EWZ ओके यहाँ पर EDG दोनों ही EDG ग्रूप जुड़े हुए है और एलिफेटिक एमीन में टेंसिटी ज्यादा है इस वज़े से यहाँ पर क्या हो जाता है बेटा सबसे ज्यादा basic strength हो जाती है ठीक है कुछ क्यूशन इस तरीके से भी आते हैं जैसे अपन बात करते हैं एनेज टू एनेज टू एनो टू ओर्थो पोजिशन पे जुड़ गया एनेज टू मेटा पोजिशन पे जुड़ गया एनेज टू पेरा पोजिशन पे जुड़ गया सारे के सारी क्या है एरोमेटिक एमीन है है की नहीं तो अब आपको बताना है इनमें basic strength order क्या होगा A B C और D क्या होगा बेटा बता हो ज़रा अच्छा देखेगा यहां पर आता है और थो इफेक्ट और थो इफेक्ट जिससे एस्टाइब के इसको कह दिया जाता है। इसको आपन नेक्स्टेशन मेंडिसकस करेंगे इसका आंशर दीजीएगा आप लोग इसको नेक्स्टेशन मेंडिसकस करते हैं थैंक्यू बटा लंबा होगे गया यह पिर इतासा होगा नी गंटे बर का ओर रहे गे टोपिक यह टोपिक होगा था वोगा इसको कल ले लेंगे आपना की अद्ट